नमस्ते दोस्तों, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है budget 2024 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को और जो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं budget 2024 से संबंधित हर एक चीज को हम लोग डिस्कस कर लेंगे कि जहां से क्वेश्चंस आने की संभावना सबसे ज्यादा प्रबल रहती है उन सभी क्षेत्रों को हम लोग कवर कर लेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इस बेहतरीन लेक्चर को। तो सबसे पहले देखेंगे कि budget 2024 की मुख्य बातें कौन-कौन सी थी। तो वित्त मंत्री ने 1 फरवरी 2024 को 2024-25 के लिए अंतरिम budget पेश किया। अंतरिम budget उसे कहते हैं जिस वर्ष, मतलब कि वो वित्तीय वर्ष फाइनेंशियल ईयर जो कि 1 अप्रैल से 31 मार्च तक होता है कोई भी फाइनेंशियल ईयर भारत में, तो इस बीच अगर सरकार की निश्चितता नहीं होती है, ठीक है, या फिर गठबंधन टूटने की संभावना होती है, या फिर लोकसभा का चुनाव होता है, तो उस कारण से उस वित्तीय वर्ष में अंतरिम budget पेश किया जाता है। उसके बाद जब सरकार निश्चित रूप से लोकसभा के चुनाव के बाद परिणाम आ जाएगा, नए सरकार का गठन हो जाएगा, फिर से फाइनल budget पेश किया जाएगा, ठीक है। तो यह आम चुनाव के बाद मुख्य budget पारित होने तक वित्तीय वर्ष के एक हिस्से के लिए सरकार को धन उपलब्ध कराएगा, ठीक है। इसी के लिए यह अंतरिम budget आया है कुछ निश्चित समय के लिए, ठीक है, जून तक आया है। तो इसी से संबंधित कुछ डाटा को हम लोग देख लेते हैं, जैसे कि जीडीपी विकास दर, जीडीपी ग्रोथ रेट कितना है, तो सरकार ने 2024-25 में नाममात्र जीडीपी वृद्धि दर को 10.5% का अनुमान लगाया है, ठीक है, यानी कि वास्तविक विकास प्लस मुद्रास्फीति। तो ये याद रखिएगा कि सरकार ने जीडीपी विकास दर का अनुमान जो लगाया है 10.5%। वहीं व्यय की बात की जाए तो 2024-25 के लिए कुल व्यय का budget अनुमान जो है उसको कहा जाता है budget एस्टिमेट्स, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, मतलब कि सैंतालीस लाख पैंसठ हजार सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए का अनुमान लगाया गया है कुल व्यय budget का, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा ये आंकड़ा। उसके बाद 2023-24 के संशोधित अनुमान जो है, संशोधित अनुमान मतलब रिवाइज एस्टिमेट्स से 6% अधिक है, ठीक है। ये जो अनुमान लगाया गया है इस बार कुल व्यय का, वो लगभग 23-24 से 6% अधिक है। वहीं अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करें, पूंजीगत व्यय की बात करें जिससे संपत्ति निर्माण होता है, उसमें लगभग 17% की वृद्धि होगी। वहीं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो कि वेतन के रूप में, पेंशन, सब्सिडी, ब्याज भुगतान के रूप में खर्च किया जाता है सरकार के द्वारा, उसे कहा जाता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, उसमें लगभग 3.2% की वृद्धि होगी, ठीक है। तो ये डेटा बहुत ध्यान रखने की आवश्यकता है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है लगभग 17% बढ़ेगा और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है 3.2% बढ़ेगा, ठीक है। उसके बाद 2024-25 के लिए प्राप्तियों का जो budget एस्टिमेट्स बनाया गया है तीस लाख अस्सी हजार दो सौ चौहत्तर करोड़ का बनाया गया है, जो लगभग 2023-24 के रिवाइज एस्टिमेट से लगभग 11.8% है, ठीक है।
तो राजस्व प्राप्तियों में अगर देखते हैं तो सकल कर राजस्व जो है 2023-24 के रिवाइज एस्टिमेट से 11.5% बढ़ेगा, ठीक है। उसी में निगम कर और आयकर लगभग 13% की दर से बढ़ेगा। वहीं जीएसटी में 11 पॉइंट, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि जीएसटी में 11.6% की बढ़ोतरी होगी, ऐसा अनुमान लगाया गया है। 2014 के बाद से जो डायरेक्ट टैक्स है, प्रत्यक्ष कर जो है, वो संग्रह भी 3 गुना हो गया है और राज्यों को स्थानांतरण में भी 10.4% की वृद्धि हुई है। जो राजस्व प्राप्तियों से राज्यों का हिस्सा होता है उसके स्थानांतरण में भी 10.4% की वृद्धि हुई है। आगे इसमें कहा जाता है शुद्ध कर राजस्व जो है वो लगभग 11.9% बढ़ेगा, वहीं गैर कर राजस्व जो है वो लगभग 6.4% की वृद्धि होगी, ठीक है। वहीं पूंजीगत प्राप्तियां जो है, कैपिटल रिसिप्ट जो है उसमें लगभग 41% की वृद्धि होगी। इसी से सारे ऑप्शंस बनाए जाते हैं यूपीएससी या फिर कोई भी स्टेट पीसीएस के एग्जाम में, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा ये पॉइंट्स। उसके बाद ब्याज भुगतान की अगर बात करें तो ब्याज भुगतान जो है वो कुल व्यय का लगभग 25% सिर्फ हिस्सा जो है वो ब्याज के भुगतान में जा रहा है और राजस्व प्राप्तियों का 40% हिस्सा जो है वो ब्याज के भुगतान में जा रहा है, ठीक है। घाटे की बात करें तो राजकोषीय घाटे की बजट का एस्टिमेट्स जो है वो लगभग 5.1% है, वहीं राजस्व घाटा जो है वो 2% है। तो ये राजकोषीय मतलब कि फिस्कल डेफिसिट और रेवेन्यू डेफिसिट दोनों में अंतर होता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो फिस्कल डेफिसिट का जो है बजटीय एस्टिमेट्स वो 5.1% है और रेवेन्यू डेफिसिट का 2% है। और प्राथमिक घाटा मतलब कि प्राइमरी डेफिसिट जो है वो लगभग 1.5% है। तो ये तीनों चीजें ध्यान रखिएगा, फिस्कल डेफिसिट, रेवेन्यू डेफिसिट और प्राइमरी डेफिसिट, ठीक है, जिसमें 5.1%, 2% और 1.5%। नई योजनाओं की अगर बात करें तो नई योजनाओं के लिए इस बार बजट में आर्थिक मामलों के विभाग को लगभग सत्तर हजार चार सौ उनचास करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, ठीक है। और वित्त विधेयक के मुख्य कर प्रस्ताव जो हैं, जैसे कि स्टार्टअप के लिए, तो निम्नलिखित संस्थानों को कुछ प्रत्यक्ष कर लाभ जो है वो मार्च 2025 तक बढ़ा दिया गया, जैसे स्टार्टअप के प्रत्यक्ष कर के लिए समय बढ़ा दिया गया है। उसके बाद संप्रभु धन निधि और पेंशन निधि के योजना के लिए भी समय बढ़ा दिया गया है। उसके बाद आईएफएससी, ये सारी चीजें हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, ठीक है। आईएफएससी यूनिट के लिए भी जहां 2024 मार्च का समय था उसको एक साल बढ़ाकर मार्च 2025 कर दिया गया है। अब देख लेते हैं कुछ और चीजें बारीकियों से। इन्हीं सारी चीजों से लगातार क्वेश्चंस बनते हैं, इन्हीं के कंपेरिजन से क्वेश्चन बनते हैं। तो बजट एक नजर में भारत सरकार की प्राप्तियों और व्यय के साथ साथ घाटे को भी दर्शाता है, ठीक है। तो यहाँ पे वही बातें कहा जा रहा है। सबसे पहले एक नंबर में देख लेते हैं जैसे रेवेन्यू रिसिप्ट, ठीक। तो रेवेन्यू रिसिप्ट जो है 2022-23 में लगभग तेईस लाख तिरासी हजार दो सौ छह करोड़ आए थे, ठीक है। रेवेन्यू रिसिप्ट की बात की जा रही है। वहीं अगर 24-25 की बात करें तो तीस लाख बारह सौ पचहत्तर करोड़ रुपए रेवेन्यू रिसिप्ट है और टैक्स रेवेन्यू जो है लगभग 26 लाख है, ठीक है। और नॉन टैक्स रेवेन्यू जो है वो मतलब टैक्स के द्वारा जो रेवेन्यू प्राप्त होता है लगभग छब्बीस लाख पंद्रह सौ चौहत्तर करोड़ प्राप्त होता है। वहीं नॉन टैक्स रेवेन्यू जो है तीन लाख निन्यानवे हजार सात सौ एक करोड़ प्राप्त होता है नॉन टैक्स रेवेन्यू के रूप में। दूसरे नंबर पे है कैपिटल रिसिप्ट, ठीक है, तो इस बार जो है लगातार देखिए बढ़ता गया, ये ध्यान रखिएगा कि ये इंक्रीज करता जा रहा है। और फिर 2023-24 में जो है वो रिवाइज एस्टिमेट्स में घटाया गया है। वहीं अगर देखते हैं बजटीय एस्टिमेट्स में तो ये भी घटा, तो ये कैपिटल रिसिप्ट देखिएगा, जैसे 23-24 का बजट एस्टिमेट्स जो है वो अट्ठारह लाख सत्तर हजार आठ सौ सोलह करोड़ था, वहीं इस बार देख सकते हैं 24-25 में बजट एस्टिमेट्स जो है वो सत्रह लाख चौसठ हजार चार सौ चौरानवे, मतलब कि ये डिक्रीज किया है। ये चीजें ध्यान रखिएगा कि कैपिटल रिसिप्ट जो है वो इस बार डिक्रीज किया है। रिकवरी ऑफ लोन्स जो है वो बढ़े हैं, ठीक है, ये सारी तुलना करने की आवश्यकता है। वहीं अदर रिसिप्ट जो है इकसठ हजार था, ये भी घटा है, ठीक है। बोरोइंग्स और लायबिलिटीज जो है उसमें भी गिरावट लगातार देखने को मिली है, ठीक है। तेईस चौबीस में जहां सत्रह लाख छियासी हजार आठ सौ सोलह करोड़ था, वहीं अभी वर्तमान में मात्र सोलह लाख पचासी हजार चार सौ चौरानवे, ये भी घटा है। तो जो ये चीजें घट रही है उसे नोट डाउन करिएगा, ठीक है। उसी में आगे कहा जाता है कि टोटल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कितना हुआ, हम लोग बस कंपेरिजन कर लेंगे, ठीक है। तेईस चौबीस में लगभग पैंतीस लाख इक्कीस सौ छत्तीस करोड़ रुपए बजट एस्टिमेट्स था, ठीक है, टोटल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के लिए, ठीक है, जो वेतन सब्सिडी के रूप में दिए जाते हैं। और इस बार देख सकते हैं वो इंक्रीज कर गया है, ठीक है, ये बढ़ा है, लगभग छत्तीस लाख चौवन हजार छह सौ संतावन है, ठीक है। इंटरेस्ट पेमेंट कितना किया गया तो उसमें भी लगातार वृद्धि हुई है। टोटल कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब कि संपत्ति बनाने के लिए भविष्य के लाभकारी योजनाओं में ज्यादा से ज्यादा पैसे इन्वेस्ट करने के लिए जो कैपिटल एक्सपेंडिचर किए गए हैं उसमें भी वृद्धि देखा गया है। जहां पहले दस लाख नौ सौ इकसठ करोड़ इन्वेस्ट किया गया था, इस बार जो है ये नंबर याद रखिएगा, ठीक है, ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह करोड़ रुपए इस बार टोटल कैपिटल एक्सपेंडिचर है, ठीक है। ये नंबर बहुत ही ज्यादा यूनिक है, इसलिए इसे ध्यान रखिएगा। उसके बाद आगे देख लेते हैं टोटल एक्सपेंडिचर जो खर्च किया गया है वो लगभग फिर भी ये इंक्रीज कर गया है, जहां 45 लाख था वहां भी 47 लाख करोड़ है, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं रेवेन्यू डेफिसिट की बात करें तो जहां रेवेन्यू डेफिसिट जो था तेईस चौबीस में वो 2.9% था, वो रेवेन्यू डेफिसिट जो है 2% रहने की उम्मीद है, ठीक है, यहाँ पे डिक्रीज करेगा। वहीं फिस्कल डेफिसिट की बात करें तो जहां तेईस चौबीस में 5.9% था, वहीं इस बार 5.1% है, ये भी डिक्रीज करेगा, ठीक है। उसके बाद प्राइमरी डेफिसिट जो है वो 2.3% था, उससे घटकर 1.5% रहेगा, ये भी डिक्रीज करेगा, ठीक है। तो तीनों डेफिसिट जो है लगातार घटेगा, तो ये तीनों नंबर याद रखिएगा, ठीक है। पहला जो था पहले 2.9 से 2% हो गया, 5.9 से 5.1% हो गया और 2.3% से 1.5% हो गया, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं।
जैसे कि संसद के इतिहास में पहली बार सदन में राष्ट्रपति का स्वागत करने वाले औपचारिक जुलूस में क्या शामिल किया गया? तो सेनगोल, ठीक है। तो संसद के इतिहास में पहली बार सेनगोल या फिर राजदंड, जिसे राजाओं की शक्ति का प्रतीक माना जाता है, यही जो प्रधानमंत्री मोदी के हाथ में, इसी को कहा जाता है सेनगोल, ठीक है। यह शक्ति का प्रतीक माना जाता है और इसे सदन में राष्ट्रपति का स्वागत करने वाले औपचारिक जुलूस में जोड़ा गया। तो ये ध्यान रखिएगा, सेनगोल बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस बार। उसके बाद अंतरिम budget 2024 में वर्णित विकसित भारत के चार स्तंभ कौन है? हर एक लेक्चर में मैं ये बार बार बोल रहा हूँ। गरीबी, महिलाएं, युवा, अन्नदाता, किसान, इन लोगों के लिए सबसे ज्यादा ध्यान दिया गया है इस बार budget में, ठीक है। गरीबी के लिए गरीब कल्याण या फिर देश का कल्याण के लिए, गरीबों का अगर कल्याण होगा तभी तो देश का कल्याण होगा। महिलाओं के लिए नारी शक्ति को बढ़ावा देने के लिए, युवाओं के लिए युवाओं को सशक्त करने के लिए, उनके कौशल विकास करने के लिए, ज्यादा से ज्यादा रोजगार सृजित करने के लिए, ठीक है। उसके बाद किसानों के लिए ज्यादा से ज्यादा कल्याण करने के लिए, किसानों के लिए बीमा उपलब्ध कराने की बात की जा रही है, ठीक है। लगातार प्रयास किया जा रहा है कि किसान ज्यादा से ज्यादा लाभ प्राप्त कर सके और अपने जीवन दशा को सुधार सके, ठीक है। क्योंकि अगर खाना ही नहीं उपज पाएगा तो सारी चीजें बेकार हो गई। इसी के लिए किसानों को ज्यादा से ज्यादा प्रोत्साहित की जाती है। उसके बाद आगे कुछ पॉइंट्स है, जैसे 2023 के केंद्रीय budget में कितनी प्राथमिकताओं पे जोर दिया गया था, तो budget जो है वो ये 2023 का है, ठीक है। तो निम्नलिखित सात प्राथमिकताओं को बताया गया था, वे एक दूसरे से पूरक थे और अमृत काल के माध्यम से हमारा मार्गदर्शन करने वाले सप्त ऋषि के रूप में कार्य करते हैं, ठीक है। जैसे समावेशी विकास, ये कुछ पॉइंट बहुत अच्छे हैं। समावेशी विकास हो गया, अंतिम मील तक पहुंचना, ठीक है, पंक्ति के अंतिम व्यक्ति की आवश्यकता को पूर्ति करने हेतु अंतिम मील तक पहुंचने की बात की जा रही है। बुनियादी ढांचे में ज्यादा से ज्यादा निवेश, निजी निवेश की ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा देने की बात की गई है इस बार budget में, ठीक है। उसके बाद क्षमता को उजागर करने की बात की जा रही है, महिलाओं को ज्यादा से ज्यादा जागरूक किया जा रहा है। स्टार्टअप इंडिया हो गया या फिर स्टैंड अप इंडिया हो गया, या फिर जितने भी ज्यादा से ज्यादा स्वरोजगार को बढ़ावा देने की बात की जा रही है, ठीक है। उसके बाद हरित विकास के लिए भी लगातार रूफटॉप सोलर प्रोग्राम लाया जा रहा है, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो सोलर एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर पाए, ठीक है, जिससे हमारा प्राकृतिक संसाधन वो बच सके। युवाओं को ज्यादा से ज्यादा विकास करने की बात की जा रही है, कौशल स्किल को ज्यादा से ज्यादा डेवलप करने की बात की जा रही है, ठीक है, रोजगार सृजन करने के लिए बात की जा रही है। वित्तीय क्षेत्र में जैसे कि कोई भी राज्य अगर इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधारना चाहता है तो वो केंद्र सरकार से लोन ले सकता है पचास सालों के लिए, ठीक है, वो भी ब्याज मुक्त होगा, ठीक है। अब देख लेते हैं budget 2024 से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो budget के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? स्टेटमेंट फर्स्ट है, यह भविष्य की अवधि के लिए वित्तीय स्थिति का एक विवरण है जिसमें प्रस्तावित व्यय और उसके वित्त पोषण के साधन निर्धारित किए जाते हैं, ठीक है।
प्रस्तावित व्यय और उसके वित्त पोषण के साधन निर्धारित किए जाते हैं। दूसरा स्टेटमेंट है, संविधान के अनुच्छेद 111 के अनुसार सरकार को प्रत्येक वित्तीय वर्ष के संबंध में अनुमानित प्राप्तियों और व्यय का विवरण संसद में प्रस्तुत करना होता है। तो क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर हो जाएगा केवल एक, क्योंकि यहाँ पे 112 हो जाएगा, ठीक है, इसलिए यह स्टेटमेंट गलत है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें जो वार्षिक वित्तीय विवरण या फिर budget से संबंधित है। तो पहला स्टेटमेंट है, वार्षिक वित्तीय विवरण को तीन भागों में विभाजित किया गया है, समेकित निधि, आकस्मिक निधि और सार्वजनिक खाता, ठीक है, पब्लिक अकाउंट। तो स्टेटमेंट दूसरा है, सरकार द्वारा जुटाया गया सारा राजस्व, उधार लिया गया धन और सरकार द्वारा दिए गए ऋणों से प्राप्तियां जो है वो भारत के समेकित कोष में प्रवाहित होती है, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट है, संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार सरकार को प्रत्येक वित्तीय वर्ष के संबंध में अनुमानित प्राप्तियों और व्यय का विवरण संसद में प्रस्तुत करना होता है। तो क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? यही ऑप्शन पिछले क्वेश्चन में था, ठीक है, यहाँ पे सही है, वहां पे 111 ही दिया गया था, इसलिए यहाँ पे तीनों सही स्टेटमेंट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी योजना जो है वो खेतों में मवेशियों के गोबर और ठोस पदार्थ के प्रबंधन और रूपांतरण से खाद, उर्वरक, बायोगैस और बायो सीएनजी में परिवर्तित करने से संबंधित है? तो क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो ऑप्शन ए जो है galvanising organic bio agro resources धन, ऑप्शन बी है स्वच्छ भारत अभियान, ऑप्शन सी है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ऑप्शन डी है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, मवेशियों के गोबर और ठोस पदार्थ सॉलिड वेस्ट के प्रबंधन और रूपांतरण से खाद, उर्वरक, बायोगैस और बायो सीएनजी में परिवर्तित करने के लिए galvanising organic bio agro resources धन, ये इसको शुरुआत किया गया है, ठीक है, कि ज्यादा से ज्यादा बायोगैस और बायो सीएनजी में परिवर्तित किया जा सके गोबर और ठोस पदार्थ के प्रबंधन के रूप में, रूपांतरण के रूप में, ठीक है, जिससे कि खाद और उर्वरक बनाने में आसानी हो। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला स्टेटमेंट है, budget जो है वो व्यावसायिक अनुमान तैयार करने की प्रक्रिया है। दूसरा जो है, बजटीय नियंत्रण budget के आधार पर प्रदर्शन प्राप्त करने का साधन है। तो क्या हो जाएगा, budget, बजटिंग और बजटीय नियंत्रण के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा केवल दो, ठीक है। budget जो है वो व्यावसायिक अनुमान तैयार करने की प्रक्रिया नहीं है, बजटीय नियंत्रण जो है वो budget के आधार पर प्रदर्शन प्राप्त करने का एक साधन है, इसलिए ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है, वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए केंद्रीय budget में कुल, यहां से ध्यान रखिएगा क्योंकि यहां से सिर्फ और सिर्फ फैक्ट दिए गए हैं, ठीक है। तो वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए केंद्रीय budget में कुल अनुमानित व्यय जो है, अभी हम लोगों ने हर एक चीज को पढ़ा है, ठीक है, कितना है अनुमानित व्यय, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सैतालीस लाख पैंसठ हजार सात सौ अड़सठ करोड़, ये है अनुमानित व्यय, ठीक है। अनुमानित व्यय का मतलब होता है एस्टिमेटेड एक्सपेंसेस। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, budget 2024-25 में कुल पूंजीगत व्यय, ठीक है, कैपिटल एक्सपेंस, तो ऑप्शन ए है नौ लाख पचास हजार दो सौ छियालीस करोड़, ऑप्शन बी है दो लाख संतानवे हजार तीन सौ अट्ठाईस करोड़, ऑप्शन सी है चौदह लाख छियानवे हजार छह सौ तिरानवे करोड़ और ऑप्शन डी है ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह करोड़, ऑप्शन ई है चौवालीस लाख नब्बे हजार चार सौ छियासी करोड़। क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा डी हो जाएगा, ठीक है। ये नंबर हमने पहले ही अभी, अभी ही पहले देखा है, ठीक है, कि कुल कैपिटल एक्सपेंस जो है वो लगभग इतना है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, कैपिटल एक्सपेंस की बात हो जा रही थी, यहाँ पे अनुमानित व्यय था, इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होएगा, ठीक है। यहाँ पे कैपिटल एक्सपेंस की बात की जा रही है, ज्यादा से ज्यादा जो भविष्य के लिए लाभकारी होगा उसके लिए ये नंबर बहुत ही यूनिक दिया गया है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, budget 2024-25 में राज्यों को स्थानांतरण, अनुदान, ऋण आदि सहित कुल कितने संसाधन स्थानांतरित किए गए हैं? तो ऑप्शन ए है बाईस लाख बाईस हजार दो सौ चौसठ करोड़, ऑप्शन बी है चार लाख तेरह हजार आठ सौ अड़तालीस करोड़, ऑप्शन सी है दो लाख संतानवे हजार तीन सौ अट्ठाईस करोड़, ऑप्शन डी है चौवालीस लाख नब्बे हजार चार सौ छियासी करोड़, ऑप्शन ई है ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह करोड़। तो ये तो होगा नहीं, ठीक है, ये क्लियर है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बाईस लाख बाईस हजार दो सौ चौसठ करोड़, ठीक है। वित्तीय वर्ष 2024-25 में स्थानांतरण, अनुदान, ऋण और केंद्र प्रायोजित योजनाओं सहित राज्यों को स्थानांतरित संसाधनों की जो राशि है वो बाईस लाख बाईस हजार दो सौ चौसठ करोड़ है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, 2023-24 के संशोधित अनुमान की तुलना में budget 2024-25 में प्रभावी पूंजीगत व्यय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 17.7%, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, पूंजीगत व्यय। फिर आ गया कैपिटल एक्सपेंस, ठीक है, उसका यूनिक नंबर याद रखिएगा, ठीक है, ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह। तो उसी तरह 17.7% वृद्धि हुई है। अभी हम लोगों ने हर एक चीज को सबसे पहले देखा है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, 2024-25 के budget में किस श्रेणी पर सबसे अधिक खर्च होंगे? क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो सबसे सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी, ब्याज पे। हम लोगों ने अभी ये देखा है कि ब्याज पे लगभग ग्यारह लाख नब्बे हजार चार सौ चालीस करोड़, ठीक है, आवंटित होने के साथ ब्याज भुगतान का प्रबंधन जो है वो राजकोषीय योजना का एक महत्वपूर्ण घटक है, इसलिए सबसे ज्यादा जो budget में खर्च होगा वो ब्याज दर पे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए नाम मात्र जीडीपी के प्रतिशत के रूप में अनुमानित, यहाँ पे अनुमानित है, ठीक है, एस्टिमेटेड है, एस्टिमेटेड फिस्कल डेफिसिट कितना है? तो ये जो है लगभग 5.1% है। हम लोगों ने अभी तीनों चीजें देखा है, ठीक है, फिस्कल डेफिसिट, रेवेन्यू डेफिसिट और प्राइमरी डेफिसिट, ठीक है, ये तीनों चीजें ध्यान रखिएगा। एक 5.1%, एक 2%, एक 1.5%, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है 2024-25 के budget में किस क्षेत्र को सबसे अधिक आवंटन प्राप्त हुआ है? क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा रक्षा के क्षेत्र को सबसे ज्यादा आवंटन प्राप्त हुआ है, सबसे ज्यादा धन प्राप्त हुआ है, ठीक है, लगभग 6.1 लाख करोड़, ठीक है, ये आंकड़े भी ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है वित्तीय वर्ष 2024-25 में मनरेगा के लिए budget अनुमान कितना किया गया है? तो budget अनुमान किया गया है छियासी हजार करोड़। उसके बाद अगला क्वेश्चन है 2024-25 में प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए budget अनुमान कितना है? तो प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए लगभग अस्सी हजार, दोनों का लगभग अस्सी हजार के आसपास है, ठीक है, इसका भी छियासी हजार था मनरेगा का और इसका अस्सी हजार छह सौ इकहत्तर है, ठीक है। प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए अस्सी हजार छह सौ इकहत्तर करोड़ रुपए budget में आवंटित किए गए हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है 2023-24 के संशोधित अनुमान में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि मतलब कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के लिए कितना आवंटन किया गया है? तो ये भी ध्यान रखिएगा क्योंकि लगातार ये सवाल आजकल बनाए जा रहे हैं ऑप्शंस में, ठीक है, इसलिए हमें इस तरह के क्वेश्चन से प्रिपेयर रहने की आवश्यकता है। तो इसके सही उत्तर हो जाएंगे साठ हजार करोड़, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 2024-25 में यूरिया सब्सिडी के लिए कितना आवंटन किया गया है? तो इसका सही उत्तर जो हो जाएगा 1,19,000 करोड़, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है वित्तीय वर्ष 2024-25 में भूटान के लिए योजना के लिए प्रस्तावित budget आवंटन कितना किया गया है? ऑप्शन डी हो जाएगा सही उत्तर दो हजार उनहत्तर करोड़, ठीक है, ये आंकड़े याद रखिएगा, ये भूटान के लिए किया गया है। सरकार ने प्रस्तावित budget में भूटान के लिए योजना के लिए दो हजार उनहत्तर करोड़ की राशि आवंटित की है, जो भूटान के लिए, जो भूटान के साथ द्विपक्षीय संबंधों और सहयोगों के प्रति उसकी प्रतिबद्धता को दर्शाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है वित्तीय वर्ष 2024-25 में नेपाल के लिए योजना के लिए प्रस्तावित budget आवंटन कितना है? ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा 700 करोड़ भूटान के लिए था दो हजार उनहत्तर करोड़, ठीक है, और नेपाल के लिए हो गया 700 करोड़। उसके बाद वित्तीय वर्ष 2024-25 में राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष के लिए प्रस्तावित budget आवंटन कितना किया गया है? तो ये है लगभग 1501 करोड़, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। NIIF के लिए 1501 करोड़ की राशि आवंटित की गई है, जिसका लक्ष्य जो है वो बुनियादी ढांचे के विकास और रणनीतिक परियोजनाओं में निवेश का समर्थन करने के लिए किया गया है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, वित्तीय वर्ष 2024-25 में शिक्षा क्षेत्र के लिए आवंटित budget क्या है? तो शिक्षा क्षेत्र के लिए कितना budget आवंटित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है एक लाख चौबीस हजार छह सौ अड़तीस करोड़। ठीक है, अगर ये फैक्ट याद रहेंगे तो आप मेंस के आंसर्स में भी इसको इंक्लूड कर पाएंगे। ठीक है, इसलिए ये फैक्ट बहुत ही ध्यान रखने की आवश्यकता है। तो ये थे आज का budget से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ठीक है, और भी चीजें अगर जानना है तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताएं और बताएं कि मेरा वीडियो कैसा लगा, और मेरे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.